नमस्कार मित्रों, भारतीय व्यायाम पद्धति के ये तीन व्यायाम प्रकार अगर आप हर रोज़ सुबह 15 से 20 मिनट के लिए भी करते हो, तब भी आपकी शक्ति कई गुना बढ़ सकती है। केवल इन तीन व्यायाम प्रकारों से ही आपके पूरे शरीर के सभी मसल्स का अच्छा व्यायाम होता है और ये सभी व्यायाम प्रकार आपकी strength, स्टेमिना और फ्लेक्सिबिलिटी इन तीनों को बढ़ाने में मदद करती हैं। इनमें से पहला व्यायाम प्रकार है सपाटे। मैंने हमारे गांव के कुछ बच्चों को हज़ार हज़ार सपाटे लगातार लगाते हुए देखा है। वो आर्मी की तैयारी करने वाले बच्चे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होते हैं। 1600 मीटर की तैयारी करने के लिए वो सपाटे की प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन केवल सपाटे और 1600 मीटर की प्रैक्टिस करने से ही उनकी ताकत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मैंने जिम में देखा हुआ है कि जो बच्चे रेगुलर जिम करते हैं वो भी केवल 100-120 किलो तक डेडलिफ्ट मुश्किल से कर पाते हैं, लेकिन जो बच्चे हमेशा सपाटी लगाते हैं, आर्मी भर्ती की प्रैक्टिस करते हैं, खेतों में काम करते हैं और फिर वो जब जिम ज्वाइन करने आते हैं तब वे आसानी से 120 किलो का डेडलिफ्ट भी उठा लेते हैं और उस पर रेपिटेशंस लगाते हैं। तो निश्चय ही नियमित सपाटे लगाने से आपकी शक्ति बढ़ती ही है। साथ ही साथ स्टेमिना भी बहुत ज़्यादा बढ़ता है, क्योंकि आर्मी भर्ती के बच्चे केवल पाँच मिनट के अंदर 1600 दौड़ लेते हैं। सपाटे के बाद दूसरा व्यायाम प्रकार है पुलअप्स। आप हर रोज़ केवल दो सेट पुलअप्स के मैक्सिमम रेपिटेशन पर कीजिए और हफ्ते में से एक या दो दिन ऐसे रखें जहां पर आप पाँच से भी ज़्यादा सेट लगाइए। पुलअप्स आपके अपर बॉडी की strength को बहुत ज़्यादा बढ़ाते हैं, आपकी ग्रिप strength स्ट्रॉन्ग करते हैं, आपके बाइसेप्स को मजबूत बनाते हैं। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि फोर आर्म्स की साइज़ कैसे बढ़ाएं और फोर आर्म्स की ताकत कैसे बढ़ाएं। तो अलग-अलग जगह पर पुलअप्स लगाने से बढ़िया फोर आर्म्स की एक्सरसाइज और कोई भी नहीं हो सकती। इससे हमारे ग्रिप strength को अलग-अलग तरह के चैलेंजेस मिलते हैं और हम हमारे बॉडी वेट को आसानी से हैंडल भी कर सकते हैं। पुलअप्स के बाद तीसरी एक्सरसाइज है हनुमंत बैठक। Strength और फ्लेक्सिबिलिटी दोनों को एक साथ बढ़ाने का बहुत ही बढ़िया तरीका है हनुमंत बैठक। हनुमंत बैठक करने से हमारे शरीर की जो कोऑर्डिनेशन होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती है, साथ ही साथ हमारे शरीर का बैलेंस बढ़ता है, साथ ही साथ फ्लेक्सिबिलिटी और लोअर बॉडी की strength बहुत ज़्यादा बढ़ती है। हनुमंत बैठक से हमारी कोर भी स्ट्रांग होती है। इन तीनों एक्सरसाइज को अगर आप हर रोज़ करते हैं या हफ्ते में से तीन से चार दिन भी करते हैं तब भी आपका शरीर लचीला बनता है, मजबूत बनता है। साथ ही साथ आपका स्टेमिना बढ़ाने के लिए भी ये तीनों एक्सरसाइज बहुत ही अच्छे हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम।